Hello friends, welcome to my channel. और इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ व्रत में बनने वाले आलू की सब्ज़ी और पूरी, जो व्रत में बनते हैं आलू की सब्ज़ी और जो उसके साथ खाए जाते हैं व्रत वाले पूरी। ये आलू की सब्ज़ी बिना प्याज और बिना लहसुन के है। तो सबसे पहले आलू की आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए तीन मीडियम साइज़ के बॉयल पटैटो चाहिए। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और ये गरम करेंगे। जब ये गरम हो जाए तब हम इसमें तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो चम्मच तेल डाला है। आप यहाँ पे तेल की जगह पे घी यूज़ कर सकते हैं। जब ये गरम हो जाए तब हम इसमें दो हरी मिर्च यूज़ करेंगे। आप यहाँ पे कटी कटी हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। जब ये थोड़ी सी भुन जाए उसके बाद हम एक आधी चम्मच के करीब जीरा और आधी चम्मच से भी थोड़ी सी कम सरसों दाना यूज़ करेंगे। और अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। कटा हुआ चार मीडियम साइज़ के टमाटर ऐड करेंगे। तीन मीडियम साइज़ के बॉयल पोटैटो के लिए हमें चार मीडियम साइज़ के टमाटर यहाँ पे यूज़ करने हैं। अब हम इसमें सेंधा नमक यूज़ करेंगे। सेंधा नमक यहाँ पे डेढ़ चम्मच के करीब यूज़ कर रहे हैं। सेंधा नमक नॉर्मल नमक से थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। और इसके बाद इसे ढक देंगे। ढक के इसे हमें कम से कम सात से आठ मिनट तक के लो फ्लेम पे इसे ऐसे ही पकाना है और बीच बीच में स्पैचुला चलाते रहना है। अगर आप ये व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें नॉर्मल नमक भी यूज़ कर सकते हैं। After six to seven minutes टमाटर इस तरीके के मैश हो जाएँगे और नहीं मैश हुए हैं तो आपको थोड़ा सा स्पैचुला की हेल्प से मैश करना है, थोड़ा सा इसका प्यूरी टाइप का बनाना है। फिर हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है और यहाँ पे आधी चम्मच से भी थोड़ी सी कम लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ की है। अगर आप ये व्रत पे नहीं बना रहे हो तो आप इसमें कई भी मसाले यूज़ कर सकते हैं, जैसे गरम मसाला, धनिया पाउडर, ये सब। अब हम इसमें हम वो जो बॉयल पोटैटो था उसको रफली मैश करके रखे थे उसको ऐड कर देंगे। ये रफली मैश ही होगा क्योंकि इसके बड़े चंक्स छोटे चंक्स दोनों अच्छे लगते हैं इस सब्ज़ी में। फिर हम इसमें सफिशिएंट अमाउंट में वाटर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप इसे व्रत में नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें प्याज और लहसुन का भी यूज़ कर सकते हैं, पर ये व्रत वाले आलू की सब्ज़ी इसलिए वे बिना प्याज बिना लहसुन की हैं। अब इसे ढक के कम से कम पाँच से छः मिनट तक एक उबाल आने तक पकाएंगे। एक उबाल आ जाने के बाद फिर हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डाल देंगे और आप यहाँ पे कस, कसूरी मेथी का भी यूज़ कर सकते हैं।
ये रेडी हो गई हमारी रसा वाली आलू की सब्ज़ी, जो आप व्रत में भी खा सकते हैं। अगर आप इसे बिना टमाटर के भी इस तरीके से बना सकते हैं, बस आपको इसमें टमाटर ही स्किप करनी है, बाकी सेम सारा रेसिपी का जो प्रोसीजर है वो सेम रहेगा, बस आपको टमाटर स्किप करनी है। फिर यहाँ पे हम पूरी बनाएंगे। पूरी के लिए मैं यहाँ पे आटा ले ली हूँ और इसमें हम ऐड करेंगे सेंधा नमक और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच के करीब तेल। आप यहाँ पे तेल की जगह पे घी भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आधी चम्मच यहाँ पे तेल यूज़ की है, इससे जो है पूरी और भी सॉफ्ट बनती है। अब मैं यहाँ इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिला के इसे अच्छे से इसका आटा गूँथ लूँगी। अगर आप ये व्रत के लिए नहीं बना रहे हो तो आप इसमें नमक यूज़ कर सकते हैं और आप इसमें कई तरह के मसाले भी यूज़ कर सकते हैं, अजवाइन भी यूज़ कर सकते हैं। अजवाइन वाले पूड़ी, मसाले वाले पूड़ी किसी भी तरीके से इसे बना सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने तेल गरम किया, आप इसकी जगह पे घी गरम कर सकते हैं। और उसके बाद एक एक पूड़ी मैंने बेल बेल के इसमें डाल दिया तलने के लिए। एक एक पूड़ी तल तल के निकाल लूँगी। इसी तरीके से सारी पूरी तल तल के निकाल लूँगी। वैसे तो ये आलू की सब्ज़ी और पूरी व्रत में खाया जाता है बिना प्याज बिना लहसुन के। अब कोई कोई इसमें टमाटर यूज़ नहीं करते हैं, बाकी आप इसे व्रत में खा सकते हैं। और ये लगभग 20 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। 20 मिनट में ही पूरी और आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। और रेडी हो गई हमारी व्रत की थाली में आलू की सब्ज़ी और गर्मा गर्म पूरी। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी, एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.